Hello everyone, आज है इकतीस मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं दो दमदार कंपनियों के बारे में जिनके फंडामेंटल्स अगर आप देखो तो काफी शानदार लग तो रहे हैं। पहली कंपनी है C D S L, Central Depository Service India Limited, और नौ सौ सात रुपए का ये शेयर है। काफी बड़ी गिरावट कह रहे हैं कि देखने को मिली है यहाँ पर एक्चुअल में अगर आप देखो तो। और दूसरी कंपनी है डीमार्ट। देखिए तीन हज़ार चार सौ ग्यारह रुपए का शेयर है। आज भले ही दोनों में ही आपको थोड़ी थोड़ी तेजी देखने को मिली हो, लेकिन पिछले कुछ दिनों से अगर आप देखोगे तो लगातार हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही थी। वीडियो में बातचीत करेंगे इन दोनों के बारे में कि भैया खरीदारी के मौके बन भी रहे हैं कि नहीं बनेंगे, कहाँ तो कहाँ पर बनेंगे। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम C D S L के साथ। नौ सौ सात रुपये का ये शेयर है और एक महीने में लगातार ये गिरा है। एक हज़ार पंद्रह रुपये से लगातार गिरकर नीचे आया है। आठ सौ पचासी रुपये तक गया था, लेकिन पिछले दो दिनों में थोड़ा थोड़ा करके ये रिकवर कर रहा है। अगर हम बात करें एक साल की तब तो गिरावट और भी ज़्यादा है, चालीस प्रतिशत तक गिर चुका है। शेयर पंद्रह सौ का था, इससे पहले भी गिरकर हज़ार रुपये पर आया था, लेकिन दोबारा तेज़ी पकड़ ली थी, एक हज़ार चार सौ पचास रुपये तक गया। लेकिन उसके बाद अगर आप देखो आठ सितंबर से हालत खराब होना शुरू हुई थी इसकी, आठ सितंबर से, और हर रोज ये गिरता जा रहा था। देखो बीच बीच में यहाँ पर तेजी बनी जरूर, लेकिन कुछ हुआ नहीं, मतलब कोई ऐसी कोई डिसाइसिव तेजी नहीं बन पाई, हर रोज ये गिरता चला गया उसके बावजूद भी। और अभी अगर आप देखोगे तो एक साल का सबसे बड़ा जो लोवेस्ट प्राइस था वो आठ सौ पचासी रुपये का इसने जस्ट अभी बनाया था। लेकिन पाँच साल में देखोगे तो भैया एक दो सौ परसेंट का जंप है। आप देखो C D S L एक वक्त ऐसा भी था जब दो सौ रुपये से भी कम कीमत पर ये मिल रहा था दो हज़ार उन्नीस में, बाद में एक बड़ी रफ्तार देखी। देखिए कोविड के टाइम पे ना लोगों ने स्टॉक मार्केट में निवेश करना बहुत ज़्यादा सही समझा और इसीलिए नए यूजर्स आ गए। और C D S L का काम क्या है भैया, आपके डीमेट अकाउंट को मैनेज करना। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो C D S L ने क्रॉस कर लिए है आठ करोड़ एक्टिव डीमेट अकाउंट का माइलस्टोन, इसने क्रॉस कर लिया है। न्यूज़ कुछ इस तरीके से थी कि हालांकि ये पिछले महीने की न्यूज़ है, अगर मैं कह दूँ ये पिछले महीने की न्यूज़ है, अभी शायद और भी ज़्यादा बढ़ गए होंगे। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो C D S L is the largest depository in the country in terms of active demat account. अगर आप देखो तो the demat account help investor hold their shares and securities in the electronic format. देखो जितने ज़्यादा डीमेट अकाउंट खुलेंगे उतना ही ज़्यादा इस कंपनी का फायदा है। आपको लगता है कि आने वाले दौर में ज़्यादा डीमेट अकाउंट खुलेंगे, लोग ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे शेयर बाज़ारों में, तो कहीं ना कहीं डेफिनेटली C D S L एक बेहतर चॉइस हो सकता है। देखो गिरावट क्यों आ रही है, क्योंकि देखो हमने देखा कि कोविड में बड़े डीमेट्स अकाउंट खुलना शुरू हो गए, लेकिन बाद में जब बाजार गिरना शुरू हुआ तो वही कुछ डीमैट अकाउंट इनएक्टिव भी होते नजर आए या फिर वहां पर इन्वेस्टमेंट कम होता नजर आया। और यही वजह भी है कि एक प्रॉफिट बुकिंग स्टार्टिंग में आई और उसके बाद एक बड़ी गिरावट अभी देखने को मिल रही है। बहुत ही कम वक्त में बहुत बड़ी तेजी पकड़ी है, लेकिन अभी भी अगर आप देखोगे तो दो हज़ार बीस कोविड के टाइम पे ये दो सौ रुपये का शेयर था, वहां से सोलह सौ रुपये तक गया, तो जाहिर सी बात है थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग बनती है यहाँ पर। दोबारा तेजी बनी, दोबारा गिरावट आ रही है। CDSL को लेकर अगर हम देखें तो वॉल्यूम्स बहुत कम ट्रेड हो रहे हैं, सिर्फ सात लाख के ही वॉल्यूम्स हमें यहाँ पर नजर आ रहे हैं। कंपनी में अगर आप देखोगे तो तैंतीस परसेंट लोग कह रहे हैं कि बेचो और भाग जाओ, सरसठ परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। इतना ही नहीं, अगर हम नजर करेंगे इनके डिविडेंड्स की तरफ तो डिविडेंड पंद्रह रुपए का पे किया था इसने, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट था लास्ट ईयर। अगर आप देखो इससे पहले नौ रुपए का था, इससे पहले साढ़े चार रुपए का था, लेकिन हमें यह भी समझना होगा कि साल दो हज़ार में ये कंपनी का शेयर दो सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, तो तब साढ़े चार रुपये का डिविडेंड कुछ खराब नहीं है। दो हज़ार इक्कीस में नौ रुपये का, बाईस में पंद्रह रुपये का, काफ़ी बड़ा आप डिविडेंड कह सकते हैं। रेवेन्यू में बहुत बड़ी तेज़ी है। देखो जो कोविड के टाइम पे रेवेन्यू में तेज़ी बनी है यहाँ पर, वरना इससे पहले इनके जो रेवेन्यू थे अठारह उन्नीस में तो वो दो सौ करोड़ से भी कम हुआ करते थे, लेकिन बाईस में ये पाँच सौ पचास करोड़ हो गए। लेकिन अभी यहाँ पर सबसे बड़ी बात है क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ, तो वो रुक गया है यहाँ पर। आप देख लो कंपनी में तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ नहीं है और यही वजह है कि भैया शेयर में गिरावट है। डीमार्ट का भी सेम चीज़ हो रहा है अभी हाल फिलहाल में। प्रॉफिट भी अगर आप देख लोगे तो वहीं पर भी सेम चीज़ है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ नहीं हो रहा है यहाँ पर, ईयर ऑन ईयर बेस पे ग्रोथ नहीं है और ये एक दिक्कत है यहाँ पर। और जो रेवेन्यू इनका ईयरली देखने को मिला था दो हज़ार बाईस में, इस बार भी शायद उसी के आसपास ही रहेगा और यही कहेंगे कि ग्रोथ नहीं है जिसकी वजह से शेयर में गिरावट हुई। देखो मार्केट एक्सपेक्ट करके चल रहा था कि ग्रोथ आएगी यहाँ पर और मार्केट उसको इस तरीके का डिस्काउंट भी दे रहा था, लेकिन अभी वो चीज़ देखने को नहीं मिल रही है। तो जाहिर सी बात है जब तक ग्रोथ नहीं आएगी प्रॉब्लम्स यहाँ पर बनेगी और ये देखने को मिल भी रहा है। CDSL को लेकर अगर हम बात करने जाए कंपनी में तो ट्वेंटी नाइन थर्टी का इसका पी रेशियो है, सेक्टर पी बीस का है, मतलब उतना सस्ता भी नहीं कह सकते हो आप इसको, ठीक है, थोड़ा सा महंगा ज़रूर है और मैं मानता हूँ कि शायद थोड़ा सा और करेक्शन यहाँ से बनना चाहिए और अगर बनेगा तो कहीं ना कहीं के नीचे ये सस्ता होगा। इसका जो पी रेशियो है वो सेक्टर पी के आसपास पहुंच जा अगर पहुंच जाता है तो कहीं ना कहीं अट्रैक्टिव बन जाएगा ये उस रेंज के आसपास बाइंग के लिए। इकहत्तर परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। देखो खरीदारी करी है तो बने रहिए यहाँ पर, लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मैं थोड़ी सी वेट करने की सलाह यहाँ पर दूंगा। अगर हम बात करें तो प्रमोटर के पास बीस परसेंट की होल्डिंग है। बड़े बड़े फंड हाउस बहुत बड़ी क्वांटिटी में है जरूर, seven point three nine percent mutual fund के पास है, eleven point zero seven domestic के पास है, एफ I S के पास भी fifteen point eight three percent की होल्डिंग है, लेकिन रिटेल यहाँ पर रूल कर रहे हैं।
ज़्यादातर होल्डिंग यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर के पास है, क्योंकि सबने खरीद लिया भाई साहब। Thirty six point seven eight percent की होल्डिंग लेकर बैठे हैं रिटेल इन्वेस्टर्स। अदर पार्टीज के पास eight point nine four percent की होल्डिंग देखने को मिल रही है। CDSL खरीदारी करिए, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहां तक बात है, मैं कहूंगा कि अभी इंतजार करिए, थोड़ी सी और गिरावट आ सकती है, तो इसका जो पी रेशो थोड़ा सा और एडजस्ट होने दीजिए, उसके बाद खरीदारी के मौके ढूंढने चाहिए। जब मौका आएगा डेफिनेटली मैं वीडियो बनाकर अपडेट भी करूंगा, लेकिन अभी मुझे लगता है कि थोड़ा सा करेक्शन बनेगा यहाँ पर। आज बाजार अच्छे मूड में था तो ये भी भाग गया। दूसरी जो कंपनी है वो है डीमार्ट। यहाँ पर आज अगर इसके भी वॉल्यूम्स देखो तो भैया तीन लाख के भी नहीं है। CDSL में भी सेम था, सात लाख के वॉल्यूम, मतलब ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड है ही नहीं बाइंग को लेकर यहाँ पर या फिर ट्रेडिंग को लेकर भी, तो बहुत ही कम इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है यहाँ पर खरीदारी को लेकर बात करें या फिर बिकवाली को लेकर बात करें। कंपनी में अगर आप देखोगे पिछले एक महीने में तो गिरावट आई ज़रूर है, वापस से रिकवर करने की कोशिश चल रही है, लेकिन पिछले एक साल में अगर आप देखो तो सोलह परसेंट की गिरावट है। एक्चुअली अगर इसके हाई प्राइस से कंपेयर करेंगे तो गिरावट और भी ज़्यादा है। चार हज़ार पाँच सौ पचहत्तर से लगातार ये गिर रहा है। बीच बीच में थोड़ा बहुत बाउंस बैक दिखाने की कोशिश करी, लेकिन हर बार ये गिरता चला गया। डीमार्ट हालांकि पाँच साल में देखोगे तो यहाँ पर भी बेहतर ग्रोथ देखने को मिल जरूर रहा है। पाँच हज़ार तीन सौ तेईस रुपये तक गया था ये, बाद में बड़ा करेक्शन बना था, तीन हज़ार दो सौ तीस पर आया, बाउंस बैक दिखा दिया, वापस अभी करेक्शन बन रहा है। डीमार्ट को लेकर अगर हम बात करने जाए कंपनी में तो डीमार्ट में according to Money Control user पच्चीस परसेंट लोग कह रहे हैं कि बेचो, पचहत्तर परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। कंपनी को लेकर अगर आप देखोगे डिविडेंड में भी तो यहाँ पर डिविडेंड की कोई हिस्ट्री अवेलेबल है नहीं, मतलब पे नहीं कर रहा है ये। कंपनी के रेवेन्यू आप देखो बहुत बढ़ गए यहाँ पर, दो हज़ार बाईस में अब तक के सबसे हाईएस्ट रेवेन्यू थे। प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो वो भी अब तक के सबसे हाईएस्ट है। लेकिन पता है प्रॉब्लम कहाँ पर आई है आ रही है? प्रॉब्लम आ रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर वाले पर। रेवेन्यू तो चलो इनका धीरे धीरे बढ़ रहा है, लेकिन प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो प्रॉफिट में दिक्कत है। यहाँ पर आप देखो रेवेन्यू तो चलो आठ हज़ार सात सौ से दस हज़ार, फिर दस हज़ार छः सौ, फिर ग्यारह हज़ार पाँच सौ, लेकिन दिक्कत आ रही है प्रॉफिट्स में। इनके प्रॉफिट में धीरे धीरे कटौती हो रही है और ये एक कंसर्न है यहाँ पर। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि कंपटीशंस, देखिए भले ही बिग बाजार पिक्चर से आउट हो चुका है, लेकिन रिलायंस बड़े पैमाने पर डोमिनेट करना चाहता है इस सेक्टर में और कर भी रहा है। इसके अलावा जो ऑनलाइन प्लेयर्स है उसको आप आप इग्नोर नहीं कर सकते। टाटा भैया बिग बास्केट के साथ यहाँ पर आया हुआ है, ब्लिंकिट की बात करें हम, जेप्टो की बात करें, डंजो की बात करें, तो ये प्लेयर्स ऑनलाइन प्लेयर्स जो है वो कहीं ना कहीं शॉर्ट टर्म के लिए इनको परेशान करेंगे ज़रूर। और जिस तरीके से एक्सपेक्टेशन थी इनसे कि भैया ईयर ऑन ईयर इतने नए स्टोर्स ये लोग ओपन करेंगे, तो वो खुलते नजर नहीं आए और यही वजह है कि आपको शेयर प्राइस में उतनी बड़ी रफ्तार नहीं देखने को मिली। इसका जो इसका पी रेशो अभी भी एक सौ पैंतालीस का है, जबकि सेक्टर पे एक सौ छब्बीस का है। थोड़ा सा महंगा जरूर मैं कहूंगा, लेकिन हमेशा डीमार्ट इसी पी के आसपास नजर भी आया है कि इससे हाई पी के आसपास था ये, और अभी करेक्शन आया जरूर है। सत्ताईस परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन है, लेकिन इस प्राइस पे नहीं। कहाँ पर है वो मैं शेयर करूंगा वीडियो में आगे। होल्डिंग को लेकर अगर हम बात करें शेयर होल्डिंग में, तो प्रमोटर के पास पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग है, बेहतरीन होल्डिंग है ये।
Six point forty percent है म्यूचुअल फंड्स के पास। और अगर बात करी जाए zero point seventy three percent है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, eight point sixty three percent है एफ I के पास, रिटेल और अदर की मिलाकर nine point twenty five percent की होल्डिंग है, जिनमें से retail investors three point seventy four percent की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। डीमार्ट मुझे पसंद है, खरीदारी करी है, बने रहना चाहिए, लेकिन जहां तक बात है स्टे फ्रेश बाइंग की, तो मैं कहूंगा कि मैं थोड़ा सा और इंतज़ार करूंगा यहाँ पर बाइंग को लेकर। जो खरीदारी के मौके मुझे लग रहे हैं वो तीन हज़ार रुपये का लेवल है, मुझे लगता है कि वहाँ पर खरीदारी के मौके ढूंढने चाहिए। दो हज़ार आठ सौ से तीन हज़ार रुपये की रेंज पर आपकी नज़र होनी चाहिए और लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर नज़र होनी चाहिए, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं। C D S L अभी कोई मुझे वो मौका लग नहीं रहा है यहाँ पर बाइंग का। मैं मानता हूँ कि डीमैट अकाउंट भारत में खुलेंगे ज़रूर, लेकिन अभी जो कुछ टाइम का पीरियड है, बाजार में जो पेन वाला पीरियड है, मुझे लगता है कि थोड़ा सा लोगों की इनएक्टिवनेस थोड़ी बहुत दिखेगी जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, और उसकी वजह से जो नए अकाउंट्स ओपनिंग है वो थोड़े से कम नज़र आएंगे आपको। लेकिन हाँ, उसके बाद एक अच्छी रफ्तार भी आप देखोगे यहाँ पर, तो नज़र यहाँ पर भी होनी चाहिए, लेकिन अभी नहीं, थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए। और जो इसका पी रेशियो भी तीस का है, सेक्टर पी बीस का है, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा और करेक्शन अगर आएगा सेक्टर पी के आसपास, अगर इसका पी रेशियो आ जाएगा तब शायद थोड़े बहुत मौके बनते नजर आ सकते हैं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और C D S L और डीमार्ट दोनों के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.